आज पूरे हिंदुस्तान की नज़र रांची में बनी हुई थी और इसी बीच जो खबर निकलकर सामने आई उसमें राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव को डोरंडा कोषागार से अवैध निकासी मामले में सीबीआई की स्पेशल कोर्ट ने पाँच साल की जो सज़ा है वो सुनाई है। इसके साथ ही साठ लाख रुपए जुर्माना भी राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव को देना होगा। बहरहाल जैसे ही सज़ा राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव को मिली उसके बाद पहली जो प्रतिक्रिया है राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव की वो निकलकर सामने आई है। बता दें आपको कि लालू प्रसाद यादव ट्वीट करते हैं और कहते हैं कि अन्याय असामान्यता से, तानाशाही जुल्मी सत्ता से लड़ा हूं, लड़ता रहूंगा, डालकर आंखों में आंखें, सच जिसकी ताकत है, साथ है जिसकी जनता, उसके हौसले क्या तोड़ेंगी सलाखें। तो निश्चित तौर पर जो आखिरी लाइन लालू प्रसाद यादव ने लिखी है उसमें उन्होंने कहा है कि जिसके साथ जनता है उसका हौसला कौन तोड़ सकता है, सलाखें भी उस व्यक्ति के हौसलों को नहीं तोड़ सकती जिसके साथ जनता खड़ी है। निश्चित तौर पर लालू प्रसाद यादव ने अपनी पहली प्रतिक्रिया में उन तमाम लोगों को जवाब दिया है जिन्होंने बतौर सत्ता में रहते हुए लालू प्रसाद यादव को जवाब दिया, वो भी तब जब उनके खिलाफ जो फैसला है वो सुनाया गया। साफ तौर पर LALU YADAV ने कहा है कि तानाशाही जो जुल्मी सत्ता है उनके खिलाफ लड़ता रहूं, लड़ता रहा हूं और आगे भी लड़ता रहूंगा। आंखें में आंखें डालकर अपनी जो सच की ताकत है उसके साथ जनता के साथ आगे बढ़ते हुए हौसला मजबूत करते हुए आगे बढ़ूंगा। तो निश्चित तौर पर जो राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव ने ट्वीट किया है वो दर्शाता है कि अभी भी जो हौसला है राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव का वो मजबूत है। बात की जाए तो पहले ही दोषी करार पाए गए थे राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव, जिसके बाद आज वर्चुअल माध्यम से वो अपनी सजा का इंतजार कर रहे थे और सीबीआई की जो स्पेशल अदालत है उसमें राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव को पाँच साल की जो सजा है वो सुनाई गई है। इसके साथ ही साठ लाख रुपए का जो जुर्माना है वो राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव को भरना होगा। देखने वाली बात होगी कि, कि जैसे ही राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव को सजा सुनाई गई उसके बाद सियासी गलियारों में तमाम जो प्रतिक्रियाएं हैं वो निकलकर सामने आने लगी थी और इसी बीच राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव ने ट्वीट करते हुए सत्ता के लोगों को कड़ी चेतावनी दी है और कहा है कि जिसके साथ जनता खड़ी रहती है उसे कोई भी सलाखें झुका नहीं सकती, कोई भी सलाखें उस व्यक्ति को मजबूर नहीं कर सकती। देखने वाली बात होगी कि जहां राजद के कई नेताओं ने कहा है फैसले आने के बाद कि हम उचली अदालत में जाएंगे, तो निश्चित तौर पर अब आगे जो प्रति जो प्रक्रिया है, कौन सी प्रक्रिया के तहत राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव गुजरते हैं।